So hello guys, welcome back to STBG and this is Sandeep भैया। गाइस एक आज मैं बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक पर डिस्कशन करने वाला हूं, क्योंकि जैसे ही रिजल्ट आया था, रिजल्ट आने के बाद इनफैक्ट अभी भी ये बच्चों का स्कोर कार्ड है, जैसे फॉर एग्जांपल एक बच्ची का स्कोर कार्ड है, उसने बोला था कि भैया मेरी CRL 93,000 है और ईडब्ल्यूएस रैंक 15,000 है, माना मेरी CRL ज्यादा है तो भी एटलीस्ट ईडब्ल्यूएस रैंक से मेरे को एनआईटी मिल जानी चाहिए। मैंने पूछा ऐसा क्यों, तो उसने बोला भैया मैंने कट ऑफ देखा था सीसेब राउंड का, 15,000 रैंक पर ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट को बहुत सारे NITs और ट्रिपल आईटीज मिल रहे हैं, बट फैक्ट ये है कि 15,000 अगर आपकी ईडब्ल्यूएस रैंक है तो कोई भी एनआईटी या ट्रिपल आईटी एडमिशन देने को तैयार नहीं है। अब ये जब मैंने बोला कि नहीं, किसी भी NITs में सीएस या इलेक्ट्रॉनिक्स या टॉप की ब्रांचेस मिलने की कोई संभावना नहीं है, तो बच्ची तो बिदक गई कि ऐसा क्यों भैया, हमारी रैंक तो 15,000 है, भले CRL 93,000 है, तो आप मुझे समझाइए थोड़ा। तो मैं आपको बताता हूं, चाहे आपकी जब भी आपका स्कोर कार्ड आता है, जब भी आपका स्कोर कार्ड आता है, जैसे फॉर एग्जांपल एक बच्चे का स्कोर कार्ड है, इसकी रैंक है 8,699 CRL में, और चूंकि एक किसी कैटेगरी से बिलोंग करता है तो उस ओबीसी कैटेगरी में इसकी रैंक है 1901। तो क्या होता है, होता क्या है कि अगर मैं किसी, जब भी रिजल्ट आएगा तो अगर मैं जनरल हूं सिर्फ तो मेरी सिर्फ CRL आएगी, और अगर जनरल के साथ साथ मेरी कोई कैटेगरी है तो एक Category Rank भी आएगी। तो इस Category Rank को कैसे यूज करेंगे, किस तरीके से इस Category Rank पे बेस्ट वे में हम कॉलेज ले सकते हैं, Category Rank को यूटिलाइज करने का तरीका क्या है, कहां कहां हमारी Category Rank लगेगी और कहां कहां हमारी Category Rank नहीं लगेगी, थोड़ा सा इस वीडियो के माध्यम से आप समझ लीजिए। और कैसे कट ऑफ देखने हैं, जो कॉलेजों की वेबसाइट पर जाके हमको ORCR देखने को मिलता है, ओपनिंग एंड क्लोजिंग रैंक, वहां पर हमें टैली कैसे करना है, हमें CRL को टैली करना है या कैटेगरी को टैली करना है। These are very important. सिर्फ ओबीसी ही नहीं, अगर कोई एससी ब-, एससी बच्चा होता तो उसकी एससी रैंक आती, एससी कैंडिडेट होता तो एसटी रैंक आती। उसके बाद कुछ सब कैटेगरीज भी होती हैं पीडब्ल्यू में, जैसे कोई जनरल है, ईडब्ल्यूएस है और साथ ही साथ पीडब्ल्यूडी है, पीडब्ल्यूडी है तो उसकी एक पीडब्ल्यूडी रैंक भी आती। अगर ओबीसी, एनसीएल और पीडब्ल्यू है तो उसकी एक ओबीसी पीडब्ल्यूडी रैंक आती, तो पीडब्ल्यूडी वाली भी रैंक आती है। तो अभी रैंक जो, रैंक जो है इसको आपके स्कोर कार्ड पे ही लिख दिया जाता है कि आपकी CRL रैंक कितनी है, आपकी Category Rank कितनी है और आपकी सब Category Rank कितनी है। ये तीनों बात यहां पर लिख दी जाती हैं। अब ये होता क्यों है इसके बारे में थोड़ा समझिए। अगर मैं थोड़ा सा आपको बताऊं, थोड़ा सा आपको बताऊं तो सेशन 2 में जो टोटल बच्चे बैठे थे, जो, जो टोटल बच्चे एग्जाम देने के लिए अपीयर हुए थे वो इतने थे, 10 लाख के आसपास। अगर सेशन 1 और 2 को मिला दिया जाए तो total number of unique candidates 14 lakh के आसपास थे। अब होता क्या है कि जैसे देखो इसमें जनरल बच्चे कितना बैठे थे, 3,77,000, ईडब्ल्यूएस बच्चे कितने बैठे थे, 1,34,000, और उसके बाद ओबीसी बच्चे कितना बैठे थे? चार लाख। सबसे बड़ा जो संख्या होता है वो ओबीसी का होता है। <clears throat> एससी बच्चे कितना बैठे थे? एक लाख। और एसटी बच्चे कितना बैठे थे भाई? पैंतीस हजार सात सौ ग्यारह। एसटी बच्चे ज्यादा वैसे पाए नहीं जाते हैं जेई वगैरह की तैयारी करने के लिए, बहुत कम ही बच्चे हैं। देखो ऑल ओवर इंडिया की बात करूं मात्र पैंतीस हजार सात सौ ग्यारह ही एससी बच्चे थे। अब जब आपका रिजल्ट आएगा, मैं तो सिर्फ सेशन टू का दिखा रहा हूं, पर जब रिजल्ट निकलेगा तो सेशन वन और सेशन टू के कंबाइन स्टूडेंट्स को मिलाकर निकलेगा, कंबाइन यूनिक स्टूडेंट्स को मिलाकर निकलेगा। तो मो-, मोटा मोटी आप ऐसा समझिए कि जब आपका रिजल्ट निकलेगा तो पहले क्या किया जाएगा, पहले सारे बच्चों को <laughs> बिना कैटेगरी का, बिना कैटेगरी का एक लाइन में खड़ा कर दिया जाएगा percentile के भी आप पर, बिना किस, बिना कैटेगरी का। रिजल्ट में देखो दो तरीके का रैंक आना है, किसी किसी का तीन तरीके का भी रैंक आता है, लेकिन पहला तरीका जो है, जो CRL Rank है वो सबका आता है, उसको हम क्या बोलेंगे, CRL को, <laughs> CRL को वो Common Rank List होती है। इसमें क्या किया जाता है, सारे बच्चों को डिक्रीजिंग ऑर्डर में, उनके percentile के डिक्रीजिंग ऑर्डर में क्या कर दिया जाता है, एक लाइन में खड़ा कर दिया जाता है, बिना किसी भेदभाव के, बिना किसी कैटेगरी के, बिना किसी जेंडर डिस्क्रिमिनेशन के। उसके बाद जो टॉप वाला बंदा होता है उसको CRL, उसकी CRL Rank दे दी जाती है, CRL Rank दे दी जाती है वन, और ऐसे ही नीचे देना शुरू कर दिया जाता है, देना नीचे शुरू कर दिया जाता है। तो ये बच्चा जो है CRL मतलब कॉमन, कॉमन अगर सबकी फेयर फाइट हो तो ये जो टॉप वाला बच्चा है इसकी रैंक वन है, किसमें, ऑल ओवर स्टूडेंट्स में, ऑल ओवर स्टूडेंट्स के फेयर फाइट में ये सबसे टॉप का बच्चा है। CRL का मतलब ही हुआ। अब CRL में ऑब्वियसली सबकी रैंक होगी। अब CRL Rank से क्या पता चलता है, CRL Rank अगर मेरी मान लेते हैं पचास है तो इसका मतलब है टोटल हर कैटेगरी का बच्चा मिला के उनचास बच्चे मुझसे आगे चल रहे हैं, पचासवें नंबर पे मैं हूं। CRL का मतलब सिर्फ और सिर्फ यही हुआ कि कितने बच्चे ओवरऑल मुझसे आगे चल रहे हैं, CRL का मतलब यही हुआ। अब बात करते हैं कि ईडब्ल्यूएस कैटेगरी अगर, अ, ईडब्ल्यूएस रैंक क्या होती है या ओबीसी एनसीएल रैंक क्या होती है, मैं किसी एक को बताता हूं। अब सोचो इस ओबीसी में कितने लोग बैठे थे, चार लाख से ज्यादा बच्चे ओबीसी के थे, और वैसे भी हिंदुस्तान में सबसे बड़ी जनता ओबीसी कैटेगरी की है। आप अगर बात करें तो इनकी रैंक, इनकी, अ, जो है चार लाख। तो हुआ क्या <coughs> कि भैया एक साथ अगर सबको मिला के फाइट कराई जाए और देखी जाए कि कौन सबसे बेस्ट है तो उसको हम CRL Rank देंगे, है ना। लेकिन क्या हुआ, अगर सिर्फ ये देखना हो कि ओबीसी में सबसे बेस्ट बच्चा कौन है तो इन चार लाख लोगों को लाइन में खड़ा कर दिया जाएगा और फिर डिक्रीजिंग ऑर्डर में इनके percentile के डिक्रीजिंग ऑर्डर में इनको रैंक देना शुरू किया जाएगा। जो बेस्ट बच्चा होगा उसको रैंक वन दिया जाएगा, ओबीसी रैंक वन दिया जाएगा। इसका मतलब ये अपने समुदाय के बच्चों में, ओबीसी वालों बच्चों में सबसे टॉप पर है। ये सिर्फ अपने समुदाय, अपने ओबीसी समुदाय में टॉप पर है, ना कि ओवरऑल टॉप पे। बात समझ में आ रहा है? ओवरऑल टॉप पे कौन है? जिसका CRL वन होगा। लेकिन अगर किसी की ओबीसी रैंक वन है तो वो ओबीसी वाले बच्चों में टॉप पर है। ऐसे ही ईडब्ल्यूएस और उसके बाद वालों को रैंक ऐसे दी जाएगी। जैसे अगर मान लेते हैं मेरी ओबीसी रैंक पचास है, इसका मतलब ये हुआ कि टोटल उनचास बच्चे ओबीसी के ओबीसी के उनचास बच्चे मुझसे आगे चल रहे हैं, मतलब मेरे समुदाय के उनचास बच्चे मुझसे आगे चल रहे हैं, तब मेरी ओबीसी रैंक पचास है। सेम काम यही ईडब्ल्यूएस में भी होगा। ईडब्ल्यूएस के बच्चों को, जितने भी ईडब्ल्यूएस के बच्चे बैठे थे एक लाख तेरह हजार चौवालीस, इन सबको आप क्या करिए, एक लाइन में खड़ा कर दीजिए डिक्रीजिंग ऑर्डर में। सिर्फ इनमें देखिए कि इनमें सबसे बेहतरीन कौन है। जो सबसे बेहतरीन है तो उसको आपने ईडब्ल्यूएस रैंक वन दे दिया। अब ईडब्ल्यूएस रैंक वन का मतलब हुआ कि ये अपने समुदाय में ईडब्ल्यूएस में सबसे बढ़िया बच्चा है रैंक के हिसाब से। उसके बाद डिक्रीजिंग ऑर्डर में आपने क्या कर दिया, इनको रैंक दे दिया। अब अगर मेरी ईडब्ल्यूएस रैंक पचास है, इसका मतलब क्या हुआ कि ईडब्ल्यूएस समुदाय में ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के उनचास बच्चे मुझसे आगे चल रहे हैं, मैं पचासवें नंबर में आता हूं अपने कैटेगरी में। हो सकता है कि ओवरऑल मेरी और लो रैंक हो, अगर किसी की सिर्फ ईडब्ल्यूएस रैंक पचास है तो ओवरऑल तो बहुत ही ज्यादा होगी, है ना। <coughs> बात समझ में आ रहा है आपको मैं आप लोग को क्या बता रहा हूं। तो ऐसे ही क्या होता है, एक ईडब्ल्यूएस रैंक आती है, एक ओबीसी रैंक आती है, एक एससी रैंक आती है, एक एसटी रैंक आती है। एसटी रैंक में ये पता चलेगा कि भैया कितने एसटी बच्चे मुझसे आगे हैं। ये बात समझ में आया। अब इसका यूज क्या है, इसको यूटिलाइज कैसे करना है, मैं बताता हूँ इसको यूटिलाइज कैसे करना है। फॉर एग्जाम्पल अगर हम रिजर्वेशन पॉलिसी देखें तो वैसे तो state by state reservation policy change होती रहती है, इसमें कोई रॉकेट साइंस वाली बात नहीं है। Okay, just give me one minute. अब रिजर्वेशन पॉलिसी का मतलब क्या है कि <clears throat> मैं अभी जोसा का एक्सप्लेन करता हूँ, वो अदर अदर स्टेट में थोड़ी बहुत रिजर्वेशन पॉलिसी चेंज होती रहती है, लेकिन मैं कैटेगरी वाइज रिजर्वेशन पॉलिसी की बात करता हूँ। अगर हम बात करते हैं <clears throat> ओबीसी की, मैं सिर्फ कैटेगरी की रिजर्वेशन पॉलिसी की बात कर रहा हूँ, सब कैटेगरी का हम इसी में ऐड कर देंगे। अगर ओबीसी के रिजर्वेशन पॉलिसी की बात करूँ तो ओवरऑल ओबीसी के लिए सत्ताईस परसेंट सीट रिजर्व्ड है, एससी के लिए टोटल सीट का पंद्रह परसेंट सीट रिजर्व्ड है और एसटी के लिए seven point five percent seat reserved है और ईडब्ल्यूएस के लिए टेन परसेंट एडिशनल सीट्स हैं। ओके, उसके अलावा कुछ सीटें फीमेल के लिए सुपर न्यूमररी सीट्स हैं, उसके अलावा और भी सीट्स हैं जैसे डिफेंस के लिए अलग है, फ्रीडम फाइटर के लिए अलग है, वो अलग-अलग स्टेट की अलग-अलग कहानी है, लेकिन जो कैटेगरी वाइज, जो कैटेगरी वाइज मेजर डिस्ट्रीब्यूशन है वो यही है। अब बोलोगे कि भैया ओबीसी को इतना ज़्यादा क्यों है? भैया ओबीसी वाले कितने ज़्यादा ये नहीं देख रहे थे, सबसे ज़्यादा अगर बच्चा, अगर सबसे ज़्यादा बच्चा किसी एग्जाम में बैठता है, जैसे जेई में अगर सबसे ज़्यादा नंबर ऑफ कैंडिडेट्स किसी कैटेगरी का बैठा है तो ओबीसी का है। ओबीसी वालों के लिए सत्ताईस परसेंट भी कम ही है एक तरीके से, क्योंकि नंबर ऑफ कैंडिडेट्स देखोगे ना तो ईडब्ल्यूएस का दस परसेंट और ओबीसी का सत्ताईस परसेंट लगभग लगभग थोड़ा बहुत इक्विवेलेंट जैसा नजर आएगा, क्योंकि इनको दस परसेंट में भी उतना फायदा मिल जाता है जितना ओबीसी वालों को सत्ताईस परसेंट में फायदा मिलता है, क्योंकि ईडब्ल्यूएस वाले लोग कम हैं और ओबीसी वाले लोग भर भर के हैं, बहुत ज़्यादा हैं। Okay, just leave this thing. <coughs> अब बात करते हैं कि इस रिजर्वेशन पॉलिसी से हमें क्या फ़ायदा, हम अपने रैंक को कैसे यूटिलाइज करेंगे। तो देखो फ़ायदा कैसे है, जैसे फॉर एग्जांपल एक कॉलेज है जिसमें कितनी सीटें हैं, 110 सीटें हैं, तो 10 सीट तो निकाल दो इसमें से ईडब्ल्यूएस के लिए, बाकी 27 कितना बचा फिर 100, उसमें से 27 सीट किसके लिए है, रिजर्व्ड है ओबीसी के लिए, 15 सीट किसके लिए रिजर्व्ड है, एससी के लिए, और साढ़े सात सीट लगभग लगभग मान लो 8 सीट रिजर्व्ड है एसटी के लिए, ये सीटें रिजर्व्ड हैं। तो बाकी अनरिजर्व्ड सीटें कितनी हैं, अनरिजर्व्ड कितनी हैं, तो टोटल जोड़ लो, टोटल 50 सीट रिजर्व्ड है और 50 सीट अनरिजर्व्ड है, ईडब्ल्यूएस वाली सीट हटा के। तो कितनी सीटें रिजर्व्ड है, तो देखो ईडब्ल्यूएस मिला के 60 सीट रिजर्व्ड है और 50 सीट अनरिजर्व्ड है। अभी जो अनरिजर्व्ड सीट है वो जनरल सीट बोली जाती है। अब अनरिजर्व्ड सीट को सिर्फ और सिर्फ CRL रैंक पे दिया जाएगा, चाहे वो ओबीसी वाला बच्चा हो या एससी वाला बच्चा हो या एसटी वाला बच्चा हो, सबको ये जो 50 अनरिजर्व्ड सीट हैं इनको CRL रैंक पे दिया जाएगा, ठीक। लेकिन, लेकिन जो ये रिजर्व सीट है, जैसे ओबीसी के लिए कितनी सीट रिजर्व है, 27 सीट रिजर्व है 110 में से, तो ये जो सीट दी जाएगी ओबीसी रैंक पर दी जाएगी। अब इसके लिए आपके पास ओबीसी रैंक होनी चाहिए। अब जितना ओबीसी वाला बच्चा है उसके स्कोर कार्ड पे ओबीसी रैंक है, तो ये जो 27 सीट है उसको ओबीसी रैंक पे दी जाएगी, ये जो 50 सीट है इसको CRL पे दी जाएगी। अगर ओबीसी वाला बंदा आके इस सीट को लेता है तो भी CRL रैंक ही यूज होगा, अगर एससी वाला बंदा भी आके इस अनरिजर्व सीट को लेता है तो भी CRL रैंक ही यूज होगा। लेकिन जब वही एससी वाला बच्चा इस 15 सीट के लिए जाता है, इस 15 सीट पर अपनी दावेदारी जमाता है, तो वहां पर उसकी एससी रैंक यूज होती है, एससी रैंक यूज होती है, एससी रैंक यूज होती है। अगर कोई एसटी वाला बच्चा है इन साढ़े सात आठ सीट पर जाके अपनी दावेदारी करता है तो वहां पर एसटी रैंक की यूज होती है। बात समझ में आ रहा है? तो Category Rank का यूज सिर्फ कैटेगरी के सीटों पर किया जाता है, <coughs> जनरल रैंक का यूज अपनी अनरिजर्व्ड सीटों पर किया जाता है। मतलब एक ही बच्चा दोनों सीट के लिए एक साथ दावे, दावा, दोनों सीट का एक साथ दावा कर सकता है। अब एक कैसे दावा करते हैं, कैसे चॉइस फिलिंग होती है और कैसे सीट मिलता है, थोड़ा सा मैं आपको एक्सप्लेन करके समझाता हूं। जैसे फॉर एग्जांपल एक कॉलेज है जिसमें 110 सीटें हैं और इसमें मान लेते हैं 1000 लोगों ने अप्लाई कर लिया, 1000 लोगों ने 1000 स्टूडेंट से अप्लाई कर दिया। इसमें मान लेते हैं कि 400 बच्चे जो हैं ओबीसी के हैं और बाकी एक सौ, दो, दो सौ बच्चे ले लो, 200 बच्चे, 200 स्टूडेंट्स किसके हैं, ईडब्ल्यूएस के हैं, और 100 बच्चे एससी के हैं और 10 बच्चे एसटी के हैं। 20 बच्चे ले लो, 10 कम हो जाएगा, एसटी के हैं। अब समझना होगा क्या, 1000 लोगों ने यहां अप्लाई किया ना, 1000 लोगों ने अप्लाई किया। अब देखो जो ओबीसी वाला व्यक्ति है, एक से मैं समझाता हूं या ईडब्ल्यूएस से समझ लो, ईडब्ल्यूएस वाले व्यक्ति को ही समझ लो। इस ईडब्ल्यूएस वाले बच्चे के पास कितनी रैंक होगी, CRL भी होगी और ईडब्ल्यूएस रैंक भी होगी। अब जब बच्चा जाएगा यहाँ पर तो उससे बोला जाएगा कि भैया चॉइस फिलिंग करिए। क्या करिए? चॉइस फिलिंग करिए। अब चॉइस फिलिंग जिस भी तुम काउंसलिंग में जाओगे मोटा मोटी तो वहाँ पर तुमको चॉइस फिलिंग ये लोग करवाएँगे ही। तुम्हें चॉइस फिलिंग करके देना ही होगा कि क्या ब्रांच, कौन से ब्रांच में आप इंटरेस्टेड हो। आपको ऐसी चॉइस फिलिंग करनी होगी। ये जोसा की चॉइस फिलिंग है हमारी, लास्ट ईयर हम लोगों ने अपने स्टूडेंट्स को दिया था। ये जोसा की क्या है भाई? चॉइस फिलिंग है। अब जैसे हुआ क्या कि पहले नंबर पे इसने डाला एनआईटी ट्रिची का सीएसई, फिर अगले नंबर पे डाला एनआईटी सूरतकल का कंप्यूटर साइंस, एनआईटी वारंगल का कंप्यूटर साइंस, एनआईटी सूरतकल का एआई। इस कॉलेज में भी ऐसे ही तुम्हें चॉइस फिलिंग करना पड़ेगा। मान लो तुमने इस कॉलेज का डाल दिया कि भाई ये कॉलेज का नाम ए है, इसका हमने सीएसई पहले डाला, फिर इस कॉलेज का नाम ए है, हमने इसकी आईटी पहले डाली, उसके बाद इसका ईसी डाल दिया, फिर इलेक्ट्रिकल डाल दिया, फिर मैकेनिकल डाल दिया, फिर सिविल डाल दिया। अब मेरे रैंक के हिसाब से ये लोग सीट डिस्ट्रीब्यूट करेंगे। मान लो ईडब्ल्यूएस वाला बच्चा आएगा तो सबसे पहले इसके फर्स्ट चॉइस पे ये लोग, ये लोग क्या चाहेंगे कि इसको फर्स्ट चॉइस मिले। तो फर्स्ट चॉइस के लिए ये लोग पहले चॉइस को चेक करेंगे कि क्या इसके रैंक पर, क्या इसके रैंक पर ये मिल पा रहा है। जैसे मान लो इसकी रैंक अगर आती है, इसकी रैंक अगर आती है 400, हजार बच्चों में से इसकी रैंक आ गई 400 और इसकी ईडब्ल्यूएस रैंक जो है, ई इस, इसकी ईडब्ल्यूएस रैंक आ गई 100। तो ये लोग क्या करेंगे, देखेंगे कि बाकी के पहले ये लोग चेक करेंगे किस रैंक, अब जब वो इस, इस सीट के लिए जब चॉइस फिलिंग ये कर देगा तो ये लोग सीट अलॉट, सीट अलॉटमेंट करना स्टार्ट करेंगे जो कॉलेज के लोग हैं। तो सबसे पहले हर बच्चे के लिए पहला चॉइस चेक करते हैं कि क्या इसे मिल पा रहा है। तो ये कैसे पता चलेगा मिल पा रहा है कि नहीं मिल पा रहा है? तो इसकी रैंक 400 है तो 399 लोगों ने पहले 399 लोगों ने इस सीट के लिए दावा किया होगा। अगर उनको मिल गया होगा, उनके मिलने के बाद अगर ये सीट बच गया होगा तो, तो इसे मिल जाएगा, अदरवाइज नहीं मिलेगा। तो जनरल में क्या है कि सबसे पहले वो लोग पहले चॉइस चॉइस को देखेंगे कि ये मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है। अगर ये CRL Rank से मिल जा रहा है तो ये तुरंत अलॉट कर देंगे, नहीं मिल रहा है तो बोलेंगे अच्छा कैटेगरी वाला पत्ता फेंको यार, क्या पता Category Rank से मिल जाए, क्योंकि इसमें कुछ सीटें सीएससी की कुछ सीटें ऐसी होंगी जो जनरल होंगी और सीएससी की कुछ सीटें ऐसी भी होंगी जो क्या होंगी, कैटेगरी के लिए होंगी। अगर मान लेते हैं अगर इस कॉलेज में 110 सीट थी और 10 सीट ईडब्ल्यूएस के लिए थी, तो हो सकता है इसमें से 8 सीट जनरल हो और 2 सीट सिर्फ अनरिजर्व्ड हो, 8 सीट हो और 2 सीट किसके लिए हो, ईडब्ल्यूएस के लिए हो। तो पहले तो ये लोग चेक करते हैं कि अनरिजर्व्ड में ही दे दिया जाए, क्योंकि अगर अनरिजर्व्ड में दे देंगे तो ईडब्ल्यूएस वाली सीट बच जाएगी, वो ईडब्ल्यूएस वाली सीट किसी ईडब्ल्यूएस वाले बच्चे को मिल जाए, इसके लिए लोग पहले अनरिजर्व चेक करते हैं। अगर अनरिजर्व चेक नहीं, अनरिजर्व सीट नहीं मिलती है तो ये लोग कैटेगरी चेक करते हैं। अब कैटेगरी से कैसे चेक होगा, ईडब्ल्यूएस रैंक इसकी कितनी है, 100 है, अब इस 100 में से 99 लोगों को पहले इन लोगों ने दिया होगा। अगर 99 लोगों को देने के बाद अगर यहाँ कंप्यूटर साइंस बचेगी तभी इसको मिलेगी, अदरवाइज नहीं मिलेगी। तो पहले ये लोग CRL Rank से देंगे, उसके बाद Category Rank से देंगे, दोनों से कोशिश करेंगे कि मिल जाए। अगर नहीं मिलता है तो फिर अगला चॉइस चेक किया जाएगा, और अगला चॉइस भी नहीं मिलता है तो उसका अगला चॉइस चेक किया जाएगा, और जो चॉइस मिलेगी वही आपको क्या कर दिया जाएगा, अलॉट कर दिया जाएगा। बात समझ में आ रही है? वही चॉइस आपको अलॉट कर दिया जाएगा। आई होप आपको क्लियर हो गया होगा कि Category Rank को कैसे यूज करते हैं और CRL Rank को कैसे यूज करते हैं, क्योंकि सिंपल बात है, ये CRL Rank आपके सिर्फ और सिर्फ अनरिजर्व सीट पर लगेगी और एक Category Rank सिर्फ और सिर्फ इन्हीं 10 रिजर्व सीट पर लगेगी। ऐसा नहीं है कि आप जाएँ और आप बोलें कि हाँ, मेरी सीआर, मेरी ईडब्ल्यूएस रैंक 100 है, 100 रैंक, अ, 100 रैंक के हिसाब से मुझे देना स्टार्ट कर दो, ऐसा ही नहीं कर सकते। आपकी रैंक जो ईडब्ल्यूएस रैंक है वो CRL के इक्विवेलेंट हो ही नहीं सकती है ना। CRL का अपना अलग काम है और ईडब्ल्यूएस का अपना अलग काम है। ईडब्ल्यूएस सीट पर, ईडब्ल्यूएस सीट पर जो admission दिया जाएगा ईडब्ल्यूएस रैंक के आधार पर दिया जाएगा। जो अनरिजर्व्ड सीट्स हैं उस पर जो admission दिया जाएगा वो CRL Rank पे दिया जाएगा। ऐसा नहीं है कि अनरिजर्व्ड सीट को सी, अ, ईडब्ल्यूएस रैंक से कंपेयर करके दे दिया जाएगा। अगर ऐसा होने लगे तब तो एसटी वालों को बहुत फायदा है, क्योंकि एसटी वालों की रैंक बहुत कम आती है, बहुत कम, समझ रहे हो। जिसकी CRL Rank 2 लाख है ना, सोचो अगर किसी व्यक्ति की CRL Rank 2 लाख है, जैसे यहाँ पे एस, एसटी में टोटल नंबर ऑफ कैंडिडेट्स कैसे कितने बैठे हैं, एसटी में total number of candidates second attempt में 35,771 बैठे हैं। सोचो अगर इनकी रैंक 10 लाख भी आएगी ना, 8 लाख भी आएगी, तो भी इनकी रैंक यही होगी 30-35 हजार। अब ये 30-35 हजार अगर CRL से कंपेयर करने, करे जा, करे जाना लगे फिर तो मामला ही खराब हो जाएगा। बात समझ रहे हो कि नहीं? और यही चीज पीडब्ल्यू में भी होता है। पीडब्ल्यूडी में, में ना अलग रैंक निकलती है कि जितने पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट्स बैठे हैं उनमें इनकी क्या पोजीशन है, कौन से नंबर पर ये आते हैं। बात समझ में आया? तो आई थिंक <coughs> तुम्हें ये समझ में आ गया होगा। लेकिन अब सवाल आता है कि भैया हम कैसे यूटिलाइज करें। तो तुम्हें कुछ यूटिलाइज नहीं करना है, यूटिलाइज तो एक कॉलेज वाले खुद ही करेंगे, बस तुम्हें चॉइस फिलिंग कायदे के साथ करनी है। और जिसको भी चॉइस फिलिंग में दिक्कत आएगी काउंसलिंग के टाइम में, तुम हमसे कम्युनिकेट करना, हम तुम्हारी चॉइस फिलिंग कराएँगे अच्छे से, ताकि तुम बेस्ट वे में अपने Category Rank को यूटिलाइज कर लो। क्योंकि मैं अक्सर देखता हूँ एक यूपी में, खासकर यूपी के अलावा और भी स्टेट्स में, कि ऐसा होता है कि बच्चा ओबीसी था पर उसको जनरल जन मतलब ऑल इंडिया कोटे से सीट अलॉट कर दिया गया या फिर जनरल कोटे से सीट अलॉट कर दिया गया। क्यों? क्योंकि उसने चॉइस फिलिंग ऐसी करी थी कि वो सीट उसको जनरल कोटे से भी मिल रही थी और अपने Category Rank से भी मिल रही थी। तो उन लोगों ने क्या किया, Category Rank को बचाने के लिए जनरल कोटे से इसको अलॉट कर दिया। अगर वो चॉइस फिलिंग इतनी अच्छे से करता कि कोई सीट ऑब्वियसली जनरल से नहीं मिल रही है पर ईडब्ल्यूएस से मिल रही है या कैटेगरी से मिल रही है, तो उन लोगों को क्या करना पड़ता, फिर उसको Category Rank से ही देना पड़ता। बात समझ में आ रहा है? तो स्मार्टली चॉइस फिलिंग करोगे तो ज्यादा अच्छे से यूटिलाइज कर पाओगे, अगर स्मार्टली चॉइस फिलिंग नहीं करोगे तो बहुत अच्छे से यूटिलाइज नहीं कर पाओगे। अब सवाल तुम्हारा ये है कि अच्छा भैया एक बात बताओ, जो रैंक आती है, जो रैंक आती है वो कैसे आती है? तो मैं तुम्हें दिखाता हूं। देखो अलग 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 काउंसलिंग में रैंक अलग अलग तरीके से आती है। जैसे फॉर एग्जाम्पल this is जोसा। अब जोसा में बात करूं, अब जोसा में बात करूं, अब जोसा में बात करूं तो जैसे एक बच्चे की रैंक आठ थी इधर, इसकी रैंक 8699 है और ओबीसी में 1901 है। अब अगर मेरे को ये चेक करना हो कि इसको क्या मिल रहा है, तो जोसा में क्या जो एक कट ऑफ आया है, जो एक कट ऑफ तुम्हें देखने को मिल रहा है वो Category Rank है। जोसा वाले कैसा रैंक निकालते हैं? Category Rank निकालते हैं। जोसा वाले क्या निकालते हैं? Category Rank निकालते हैं। इसकी कैटेगरी ओबीसी एनसीएल है। अब मैं देखना चाहता हूं इसको क्या मिलेगा, तो देखो इसको मिलेगा ओबीसी। देखो ये 1923 पे बंद हुई थी ओबीसी एनसीएल, ओबीसी एनसीएल की एनआईटी वारंगल का वीएलएसआई। बात समझ में आ रहा है? उसके बाद, उसके बाद एनआईटी सूरतकल का कंप्यूटर साइंस होम स्टेट के लिए 1961 पे बंद हुई थी। अब तुम एक बात समझना, ये ओबीसी ये कैटेगरी कौन सी है, कौन सी सीट है? ओबीसी टाइप की सीट है और इसकी ये रैंक है। ये जो रैंक है जानते हो कैसी है? ये रैंक जानते हो कैसी है? ये रैंक जो है Category Rank है, ये रैंक Category Rank है। लेकिन अगर मैं वही सीसेम में जाऊं तो सीसेम में, सीसेम में जो रैंक है, सीसेम में यही जो रैंक है, यही जो रैंक है CRL डालनी पड़ेगी मेरे, मेरे को, क्योंकि सीसेम वाले क्या करते हैं, जो रिजल्ट आउट करते हैं वो CRL Rank पे आउट करते हैं। तो इसकी CRL लगभग लगभग 8000 के आसपास थी। बात समझ में आ रहा है? अब देखो वहां एनआईटी वारंगल की क्या मिल रही थी सीसा में, एनआईटी वारंगल की इसी मिल रही थी, यहां पर ब्रांच और अच्छा मिल रहा है, एनआईटी वारंगल का मैथमेटिक्स एंड कंप्यूटिंग मिल रहा है। अब यहां पर इसी क्या मिल रहा है, एनआईटी ट्रिची की इसी मिल रही है, जब, जबकि मैंने रैंक ज्यादा डाली है, उसमें रैंक सिर्फ और सिर्फ कितनी डाली थी, <coughs> 1900 डाली थी, फिर भी ये एनआईटी ट्रिची नहीं मिल रही थी। पर यहां पे मैंने रैंक 8000 डाली, फिर भी एनआईटी ट्रिची मिल रही है। इसके पीछे का रीजन ये है कि यहां पे जो 8000 रैंक हमने डाली है वो उस बच्चे की CRL Rank है। जोसा वाले CRL Rank निकालते हैं और वारंग और, अ, स-, अ, सॉरी, जोसा वाले Category Rank निकालते हैं और सीसेप वाले CRL Rank निकालते हैं। तो इससे तुम्हारे मन में एक कंफ्यूजन ये होगा कि अच्छा तो क्या सीसेप में रिजर्वेशन हट जाता है? नहीं भैया, सीसेप में रिजर्वेशन नहीं हटता है। मैं इसका प्रमाण तुम्हें दे देता हूं ताकि तुम्हें क्लियर हो जाए कि सीसेप में रिजर्वेशन क्यों नहीं, नहीं हट लगता है। ये देखो प्रमाण, देखो फॉर एग्जाम्पल अपन, हाँ ये तो पिछले साल का खुल गया। फॉर एग्जाम्पल अपन लोग राउंड टू ले लेते हैं, एन आई टीज ले लेते हैं और किस पर्टिकुलर एन आई टी को ले लेते हैं। चलो एन आई टी जयपुर ले लेते हैं, एकेडमिक प्रोग्राम अपन लोग कंप्यूटर साइंस ले लेते हैं। अब देखो सबमिट कर दिया मैं। अब तुम बताना, ओपन कैटेगरी को यहाँ कंप्यूटर साइंस एनआईटी जयपुर में 5000 रैंक पे मिली है और ईडब्ल्यूएस को 7500 रैंक पर मिली है, अगर और ओबीसी को 10000 रैंक पे मिली है। वही सीट, वही कंप्यूटर साइंस की सीट यहाँ 5000 पे बंद हो रही है जनरल के लिए, ईडब्ल्यूएस के लिए 7500 पे बंद हो रही है और ओबीसी के लिए 10000 पे बंद हो रही है। क्या तुम्हें लग रहा है कि ये ओबीसी का ओबीसी रैंक है? नहीं, कतई नहीं है। ये ओबीसी का CRL Rank है, ये ईडब्ल्यूएस का CRL Rank है और ये जनरल कैंडिडेट का CRL Rank है, जनरल अनरिजर्व्ड कैंडिडेट का ओपन कैटेगरी का CRL Rank है। अब तुमसे मैं पूछता हूं कि अगर कैटेगरी सीसैब में नहीं लग रही होती तो ईडब्ल्यूएस वालों को 75,000 रैंक पर एडमिशन क्यों मिला, ओबीसी को 10,000 रैंक पर एडमिशन क्यों मिला, जब ओपन कैटेगरी वालों को 5000 रैंक पर एडमिशन मिला? ऐसा क्यों हुआ? इसके पीछे का रीजन सिर्फ यही है कि यहां कैटेगरी लग रही है। तो जिनके मन में डाउट था कि सीसैब में कैटेगरी का यूज नहीं होता क्या, नहीं भैया, कैटेगरी का यूज होता है, लेकिन फाइनली जो रैंक निकाली जाती है वो CRL वाली ही निकालते हैं ये सीसैब वाले। तो जब तुम भी, जब तुम भी कट ऑफ देखो ना तो कायदे के साथ ध्यान लगा के देखो। उसके साथ उसके अलावा जैसे ए के ट्यू है, ए के ट्यू वाले तो कभी भी अपना, अ, Category Rank निकालते ही नहीं है, सिर्फ और सिर्फ CRL Rank निकालते हैं। जैसे मान लो एक बच्चे की रैंक पैंतीस चालीस हजार है, मान लेते हैं चालीस हजार है। अब इसको गवर्नमेंट कॉलेज चाहिए, अब गवर्नमेंट कॉलेज चाहिए तो देखो साठ हजार डाल देता हूं, इसको गवर्नमेंट कॉलेज चाहिए तो अब देखना इसमें क्या है, इस ईडब्ल्यूएस सीट देखो, ए, मैंने बोला था ना ओपन में मिल जाती है, ये ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट था लेकिन उसको ओपन वाली सीट दे दी गई तिरसठ हजार पे। यहाँ पे बीसी गर्ल है उसको तिरसठ हजार पे मिल रही है कंप्यूटर साइंस आईआईटी लखनऊ में। Are you getting my point? अब ये बीसी गर्ल है, अब ये बीसी लड़की है, अ, अ, क्या कहते हैं बैकवर्ड क्लास की। अब क्या इसका, अ, बीसी रैंक है, क्या इसका ओबीसी रैंक है क्या तिरसठ हजार? नहीं, तिरसठ हजार इसका ओबीसी रैंक है ही नहीं, ये इसका CRL Rank है। तो ये जो एकेटी वाले अपने प्रेडिक्टर में निकालते हैं वो सिर्फ और सिर्फ CRL निकालते हैं हर स्टेट के लिए। अब तुम्हारे मन में आएगा कि क्या कोई फायदा नहीं होता है क्या? तो यार क्यों नहीं फायदा होता है भाई, बिल्कुल फायदा होता है। आप तुम देखो, आ, अभी आप देखो, अभी आप देखो किसी भी कॉलेज का यहाँ पे भी उठा के देखो, जैसे कमला नेहरू का ओपन में कंप्यूटर साइंस तिरसठ हजार तक गया है, ओपन में कमला नेहरू का कंप्यूटर साइंस तिरसठ हजार तक गया है, और वही कमला नेहरू <coughs> वही कमला नेहरू का यहाँ पे देख लेना, यहां से देख लो तुम, ये देखो मैं तुम्हें जस्ट दिखा देता हूं, इससे तुम्हें आइडिया हो जाएगा, परेशान होने की जरूरत नहीं पड़ेगी, तुम अपनी रैंक खुद भी देख पाओगे। ये बीटेक की है, इनकी ओपनिंग एंड क्लोजिंग रैंक देखना जरा, थोड़ा स्लो चलता है इनकी वेबसाइट। इनकी वेबसाइट से जाके तुम इनकी ओपनिंग क्लोजिंग रैंक को देख सकते हो ऑफिशियली, ऐसा कोई मसला नहीं है, ठीक है। लोड होने में थोड़ा टाइम लगता है, धीरा इन्होंने सिस्टम बनवा रखा है। मैं राउंड सिक्स का देख लेता हूँ, या एक काम करो राउंड वन का ही देख लो, किसी इंस्टीट्यूट को उठाओ, आईआईटी देख लो, institute of engineering technology Lucknow, और कैटेगरी ऑल देख लो, ठीक है। अब तुम यहाँ पे देखना, look at this, it will take little bit time but don't worry, keep patience. यहाँ से आपको पूरा क्लियर हो जाएगा। आई कैन गारंटीड कि पूरा का पूरा कैटेगरी का मसला ही आपका सॉल्व हो जाएगा और क्लियर हो जाएगा कि हाँ कैटेगरी का क्या यूज था और कैसे यूज था। जैसे देखो कंप्यूटर साइंस बीसी कैटेगरी में कितनी मिली है, सैंतालीस हजार रैंक पर। कंप्यूटर साइंस बीसी कैटेगरी में कितनी मिली है, सैंतालीस हजार रैंक पर आईआईटी लखनऊ में। एक कंप्यूटर साइंस मिली है किस कैटेगरी को, बीसी कैटेगरी को। अब देखना, अ, वही कंप्यूटर साइंस ओपन कैटेगरी को कितनी कहां तक मिलेगी उसको थोड़ा सा देखना।
वही कंप्यूटर साइंस देखो एससी कैटेगरी को कहां तक मिला है, एक लाख तिरसठ हजार रैंक तक, और बीसी कैटेगरी को मिला था मात्र तिरसठ हजार रैंक तक। तो अगर कैटेगरी यहां नहीं लग रही होती तो ऑब्वियसली एससी को एक लाख तिरसठ हजार रैंक तक एडमिशन कैसे मिल जाता, सोचो। ऑब्वियसली यहाँ कैटेगरी लग रही है और तुम्हें लग रहा है कि एससी कैटेगरी का एक लाख तिरसठ हजार रैंक एससी रैंक है, नहीं, ये CRL रैंक है। तो ये जो होते हैं एकेटीयू वाले, एकेटीयू वाले, एकेटीयू में सिर्फ और सिर्फ सी, एकेटीयू में, एकेटीयू में सिर्फ और सिर्फ CRL रैंक निकाली जाती है। जोसा ही एक ऐसी काउंसलिंग है जहां पर Category Rank निकाली जाती है कट ऑफ के बेसिस पर, सीएसएबी में CRL। बाकी मोस्टली जो काउंसलिंग है जैक दिल्ली, जैक चंडीगढ़, ऑलमोस्ट सब में CRL ही तुमको देखने को मिलती है। जैक हो या जो भी हो, जैक हो या जो भी हो, CRL ही देखने को मिलती है। तो ये बात ध्यान रखना, ये डिफरेंस था CRL रैंक और उसके बीच में। और तुम ऐसे ही क्या कर सकते हो, अपने Category Rank को बेस्ट वे में यूटिलाइज कर सकते हो। सब कुछ डिपेंड करेगा तुम्हारी चॉइस फिलिंग पर। अगर तुमने चॉइस फिलिंग गलत करी, अच्छे तरीके से नहीं करी, तो तुम यूज नहीं कर पाओगे। तुमसे लो रैंक वाला बच्चा जो तुम्हारे कैटेगरी में तुमसे पीछे था, वो भी तुमसे बेटर कॉलेज मार ले जाएगा। ये बात ध्यान रखना हमेशा। बाकी अगर तुम में से किसी को मुझसे काउंसलिंग करानी हो, हमसे हेल्प लेना हो, हमसे हर काउंसलिंग का अपडेट चाहिए हो, तो टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लो, STBG academy app download कर लो और वहां से हमारे प्रोग्राम को तुम ज्वाइन कर सकते हो। तो चलिए मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टाटा एंड जय हिंद।